दोस्तों, आप सभी का Only Topstudy channel पर स्वागत है। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखने वाले हैं 20 दिसंबर की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूँ, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप इस वीडियो का नोटिफिकेशन हर रोज़ लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी Subscribe कर लेना। नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन रखेगा ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। दोस्तों 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की एक हमारी PDF है जिसमें कंप्लीट सभी सब्जेक्ट हैं और इसमें दोस्तों आप 1000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो PDF है वो बिल्कुल फ्री में पा सकते हैं अगर अभी परचेज़ करते हैं। परचेज का जो लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में दोस्तों ये PDF आप परचेज़ कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से भी आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कल की वीडियो से क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। क्वेश्चन है, वर्ष 2022 में सबसे ज़्यादा लिखे जाने वाले एथलीट कौन बने हैं? ये मैंने कल की वीडियो में क्वेश्चन को कवर कराया था, तो आज आप इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हाल ही में किसने राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार प्रदान किया? मेरे प्यारे दोस्तों पहले क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा द्रौपदी मुर्मू जी ने, ठीक है, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू आता है, हाल ही में किस सदन में संविधान आदेश विधेयक 2022 पारित किया गया? दोस्तों दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा लोकसभा में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर टू का right answer. Question number three आता है, फीफा विश्व कप 2022 किस देश ने जीता है? तो तीसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अर्जेंटीना ने, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थ्री का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर आता है, हाल ही में आईईआई उद्योग उत्कृष्टता पुरस्कार 2022 किसने जीता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एनएमडीसी ने, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर का correct answer. Question number five आता है, हाल ही में किस बैंक ने सामाजिक स्टार्टअप के लिए अपना छठा वार्षिक अनुदान कार्यक्रम शुरू किया है? मेरे प्यारे दोस्तों अगर आपको ये हमारा कॉन्सेप्ट पढ़ाने का जो तरीका है 10 मिनट में 20 करंट अफेयर पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और अपने उन सभी दोस्तों को और भाई बहन को शेयर कर दिया करें जो अभी तक हमारे चैनल के साथ में नहीं जुड़े हैं, या फिर आपके पास कोई भी स्टडी से रिलेटेड ग्रुप है उसमें भी आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। पांचवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा option B H D F C bank, B right answer हो जाएगा। छठा क्वेश्चन आता है, हाल ही में लोकसभा ने किस राज्य के हाटी समुदाय को एसटी सूची में जोड़ने के लिए विधेयक को मंजूरी दी?
दोस्तों छठे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ऑप्शन सी हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश में। तो ये आपको याद रखना है। दोस्तों सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने समलैंगिक विवाह कानून पर हस्ताक्षर किए हैं? दोस्तों सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अमेरिका में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा सातवें क्वेश्चन का सही उत्तर। आठवां क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने लंपी त्वचा रोग का निःशुल्क टीकाकरण करने की घोषणा की है? दोस्तों आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल उड़ीसा राज्य सरकार ने, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइन आता है, हाल ही में किसने कोलकाता में पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक की अध्यक्षता की है? क्वेश्चन नंबर नाइन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? अमित शाह जी ने, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर टेन आता है, हाल ही में किस प्रदेश की रक्त से कार्पो खुबानी को जीआई टैग मिला है? दोस्तों दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन सी लद्दाख के लिए, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। मेरे प्यारे दोस्तों एक मैंने अभी व्लॉगिंग चैनल स्टार्ट किया है, Saurabh Malik व्लॉग्स करके है, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप उसको जा कर के Subscribe कर लेना, जल्दी उस पर मेरे डेली व्लॉगिंग जो वीडियोस है वो आनी स्टार्ट हो जाएगी। ग्यारहवा क्वेश्चन है, हाल ही में किसने मुंबई से सैन फ्रांसिस्को के बीच सीधी उड़ान का उद्घाटन किया है? ग्यारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ज्योतिरादित्य सिंधिया, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर बारह आता है, हाल ही में किसने नई दिल्ली में हॉकी विश्व कप ट्रॉफी का अनावरण किया है? दोस्तों बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अनुराग ठाकुर ने, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही उत्तर। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह आता है, हाल ही में किसने पृथ्वी के पानी का सर्वेक्षण करने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय मिशन शुरू किया है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी नासा ने, तो यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आता है, हाल ही में जीएसटी परिषद की अड़तालीसवीं बैठक कहाँ आयोजित हुई है? दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल नई दिल्ली में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर।
क्वेश्चन नंबर 15 आता है, हाल ही में उग्र विरोध के बीच किस देश ने राष्ट्रीय व्यापी आपातकाल की घोषणा की है? पंद्रहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन सी हो जाएगा पेरू, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 16 आता है, हाल ही में किस हॉकी टीम ने महिला एफआईएच नेशन कप 2022 जीता है? तो क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए भारत ने। तो यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 17 आता है, हाल ही में मिसेज वर्ल्ड वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता है? दोस्तों मिसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता है? तो क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सरगम कौशल ने, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा 17 का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 18 आता है, हाल ही में आयोजित ब्यादगी तालुक साहित्य सम्मेलन का संबंध किस भाषा से है? दोस्तों 18वें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी कन्नड़, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 आता है, वीवो प्रो कबड्डी लीग 2022 का नौवां सीजन किस टीम ने जीता है? 19वें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option B Jaipur Pink Panthers ने, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा 19वें क्वेश्चन का सही उत्तर। दोस्तों 20वां क्वेश्चन आता है, दिसंबर 2022 में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किस शहर में 15 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना की आधारशिला रखी है? 20वें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा तिरुवनंतपुरम, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर। मेरे प्यारे दोस्तों ये तो थे हमारे 20 क्वेश्चन। अब बात करते हैं होमवर्क के क्वेश्चन के बारे में, साथ ही साथ कल का जो हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था उसके आंसर के बारे में और क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार के नए डीजीपी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका जो दोस्तों करेक्ट आंसर रहेगा वो आपको कल की वीडियो में मिल जाएगा। आप फटाफट इस क्वेश्चन को तब तक ट्राई करिए और आंसर कमेंट बॉक्स में बताने की कोशिश करिए। दोस्तों आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, बद्रीनाथ कहाँ अवस्थित है? ट्राई करिए, 5 सेकंड का आपको समय मिलता है और राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताने की कोशिश करिएगा। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा उत्तराखंड में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा आज के क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर। मेरे प्यारे दोस्तों आज का, सॉरी, जो हमारा कल का होमवर्क का क्वेश्चन था, हाल ही में जापानी कारोबारी की अंतरिक्ष यात्रा के लिए शुरू की गई डियर मून परियोजना के लिए चुने गए एकमात्र भारतीय कौन है? तो राइट आंसर रहेगा देव जोशी। तो ये आपको याद रखना है भाई, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है ये।
मेरे प्यारे दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में एक फीडबैक कमेंट जरूर करिएगा। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ में। चैनल को अगर आपने Subscribe नहीं किया है तो फटाफट Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की PDF भी आप दोस्तों परचेज कर सकते हैं मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में। इसमें आपको सब कुछ मिल जाता है, History, Geography, Polity, Economics, Physics, Chemistry, Biology, current affair, Computer. Website से परचेज कर सकते हैं। व्हाट्सअप पर अगर आप परचेज करने के बाद में अपना स्क्रीनशॉट भेजते हैं तो एक PDF आपको फ्री में हमारी तरफ से रहेगी। दोस्तों मिलते हैं कल की क्लास में। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो हमसे व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिएगा। और हाँ, हमारा जो दोस्तों नया चैनल है Saurabh Malik Vlogs के नाम से, उसको जरूर सब्सक्राइब, Subscribe कर लेना। बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ मैं वहाँ पर आपके लिए लेकर आने वाला हूँ। ठीक है, चलिए, thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।